नमस्कार साथियों, doctor Umang Khanna homeopathic clinic के इस प्रोग्राम में आपका फिर से स्वागत है। साथियों, आज हम बात करेंगे उस समस्या के विषय में जो हम सबको कभी ना कभी होनी है, हर मेल को होनी है, हर पुरुष को होनी है लगभग। बात करेंगे प्रोस्टेट बढ़ने के विषय में, BENIGN PROSTATE HYPERTROPHY के विषय में, प्रोस्टेट एनलार्जमेंट के विषय में। प्रोस्टेट का बढ़ना साथियों एक कॉमन कंडीशन है जो एक एज के बाद, एक एजिंग फैक्टर है जो एक उम्र के बाद लगभग सब में होता है। किन्हीं में थोड़ा ज़्यादा होता है, किन्हीं में थोड़ा कम होता है। हम आपको बताएंगे प्रोस्टेट को बढ़ने से रोकने की और बढ़े हुए प्रोस्टेट को ठीक करने की 10 कारगर होम्योपैथिक दवाएं। सबसे पहले साथियों जान लेते हैं प्रोस्टेट होता क्या है, या गदूद जिसे hindi में कहते हैं वो होते क्या हैं। गदूद हमारे पेयर ऑफ ग्लैंड्स होते हैं जो जब हमारे यूरिनरी ब्लैडर से पाइप होता हुआ पेनिस तक से होता हुआ जाता है तो जो यूरेथ्रा उसका पाइप का पोर्शन होता है उसके बीच में दो ग्लैंड सबसे लास्ट में होते हैं। वह उनका काम होता है सीमेन को लुब्रिकेशन प्रोवाइड कराना। कभी कभी होता यह है कि यह ग्लैंड्स उम्र के साथ, एज के साथ स्वेल कर जाते हैं, एनलार्ज हो जाते हैं, बढ़ जाते हैं। जब यह ग्लैंड बढ़ जाते हैं तो ये यूरेथ्रा को प्रेस करने लगते हैं और जब यह यूरेथ्रा को प्रेस करने लगते हैं वही कंडीशन में आपको तकलीफ महसूस होती है। तो यह हर उम्र में हो सकती है, लेकिन आफ्टर 40-45 ईयर्स यह ज़्यादा देखी जाती है। यहाँ पर हम आपको बता दें कि प्रोस्टेट अगर आपको बढ़ा हुआ है तो आप PSA की जांच जरूर कराएं। PSA is prostate specific antigen, यह एक प्रोस्टेट कैंसर के लिए जांच होती है क्योंकि मेल्स में प्रोस्टेट कैंसर सबसे कॉमन कैंसर है, सबसे ज़्यादा होने वाला कैंसर है। तो प्रोस्टेट के कैंसर के लिए आप जांच अवश्य नियमित रूप से कराते रहें अगर आपका प्रोस्टेट बढ़ा है, आपकी जानकारी में है तो, और नहीं है तो भी आप अल्ट्रासाउंड कराते रहें। प्रोस्टेट एनलार्जमेंट आपके अल्ट्रासाउंड में आ जाएगा। 24 cc जो नॉर्मल वॉल्यूम होती है आपको उससे ज़्यादा उसकी वॉल्यूम मिलेगी और यह आपका इंडिकेशन होगा दवा करने का। साथियों जान लेते हैं प्रोस्टेट बढ़ने के कॉजेस। प्रोस्टेट एक एजिंग प्रोसेस होता है जो सबको होना है। वक्त के साथ इसका साइज बढ़ता है, इसमें थोड़ा कैल्सिफिकेशन होता है और यह यूरेथ्रा को प्रेस करने लगता है। प्रोस्टेट जिनका बढ़ता है उनको जब आपको रात में बार बार पेशाब जाने का स्थिति महसूस होने लगे, पेशाब आपको लगे खुल के नहीं हुआ, कुछ कतरे रह गए, पेशाब में आपको बार बार जलन होने लगे, आपके पेट के निचले हिस्से में पेन होने लगे, तो समझ लीजिए कि आपको हो सकता है प्रोस्टेट हो। इसके लिए आप एक अल्ट्रासाउंड करा लें और एक PSA की जांच करा लें। ये दो जांचें आपकी डायग्नोसिस बना के आपको सही रास्ते पे कर देंगी। हम बताते हैं साथियों आपको प्रोस्टेट को कंट्रोल करने, बड़े प्रोस्टेट को कंट्रोल करने और ठीक करने की 10 कारगर होम्योपैथिक दवाएं। उससे पहले हम अपने साथियों को बता दें, जिसमें ये वीडियो देखने वाले ज़्यादातर हमारे बुजुर्ग साथी होंगे, उनको बता दें कि आप लोगों से निवेदन है कि क्योंकि प्रोस्टेटिक कैंसर सबसे कॉमन कैंसर होता है मेल्स में, तो अगर आपको प्रोस्टेट एनलार्जमेंट की शिकायत है तो आप एक कुशल चिकित्सक से मिलके उससे प्रिस्क्राइब करा के तभी दवा लें, यूँ अपने मन से दवा ना लें। हो सकता है कभी यह दवा बैकफायर कर दे, सिम्टम्स आपको मैच ना करें और आपको नुकसान पहुंचा दे। चलते हैं साथियों, आपको बताते हैं homeopathy में प्रोस्टेट को ठीक करने की 10 कारगर होम्योपैथिक दवाएं। सबसे कारगर दवा जो homeopathy में प्रोस्टेट को ठीक करने की, जो अपने क्लिनिक पे हम देखते हैं कि बहुत अच्छा काम करती है, वह है बराइटा कार्ब। बराइटा कार्ब 30 एक ऐसी दवा है जो किसी भी ग्लैंड की हाइपरट्रोफी हो आप उसमें ले सकते हैं, यानी कोई भी ग्लैंड जो ओवर वर्क करता हो आप उसमें ले सकते हैं, ओवर साइज हो गया हो आप उसमें ले सकते हैं। और प्रोस्टेट ग्लैंड भी उसी की श्रृंखला का एक ग्लैंड है। तो अगर आपका प्रोस्टेट बढ़ा है तो आप बराइटा कार्ब 30 दो-दो बूंद दिन में 3 बार लेके आप अपने treatment की शुरुआत कर सकते हैं। यह बहुत कारगर दवा है जो आपके प्रोस्टेट को ठीक करने में, उसको बढ़ने से रोकने में बहुत मदद करेगी और ठीक करेगी। और इसी श्रृंखला की दूसरी दवा सबल सेरुलेटा है। सबल सेरुलेटा का मदर टिंचर 10-10 बूंद आप दिन में 4 बार ले लें। अगर आपका प्रोस्टेट बढ़ा है, आप देखेंगे कि आपका प्रोस्टेट वापस अपने साइज को रिगेन करने लगेगा और जब आप अल्ट्रासाउंड कराएंगे तो फिर वो आपको 24 cc या उससे कम वॉल्यूम ही दिखाएगा, उससे अधिक वॉल्यूम नहीं दिखाएगा, यानी कि आप ठीक हो चुके होंगे और आपका ऑपरेशन कैंसिल हो चुका होगा। फिर एक स्थिति हमारे बुजुर्ग साथियों में आ जाती है कि यूरिन करने गए और यूरिन के इनिशिएट होने में, यूरिन के शुरू होने में बहुत वक्त लग गया। तो अगर यह कंडीशन होती है जब यूरिनेशन के लिए आप बैठते या खड़े होते हैं, उस समय आपके यूरिन को शुरुआत होने में, पेशाब के निकलने में, पास होने में देर लगती है। अगर यह स्थिति आपके हो साथियों तो इसमें दो बहुत कारगर दवा है। पहली दवा है क्लीमेटिस। क्लीमेटिस इरेक्टा 30 पावर में 2-2 बूंद दिन में 3 बार हमारे साथी उस कंडीशन में ले सकते हैं।
कि जब आपको यूरिन को पास करने से पहले बहुत देर खड़े रहना पड़ता हो, बहुत देर मतलब 1 2 3 मिनट खड़े रहना पड़ता हो, उस स्थिति में आप क्लेमेटिस इरेक्टा 30 पावर में 2-2 बूंद दिन में 3 बार स्टार्ट कर दे लेना। आप देखेंगे कि आपका यह सिम्टम चला गया, और यह सिम्टम तभी जाएगा जब आपका प्रोस्टेट सही हो रहा होगा। तो क्लेमेटिस इरेक्टा 30 इस कंडीशन की बहुत अच्छी दवा है। फिर एक कंडीशन साथियों आती है प्रोस्टेट बढ़ने में कि यूरिन पास करने के इंटरवल के बीच में, यानी आप एक बार यूरिन गए, उसके बाद जब आप दूसरी बार यूरिन गए, बीच में पूरे टाइम दर्द बना है। तो अगर यह स्थिति आप में हो कि यूरिन पास करने के इंटरवल में पूरे टाइम आपके दर्द बना हुआ है, बीच में घंटा 2 घंटा जिसके बाद आप यूरिन गए, उस कंडीशन में उस दर्द को दूर करने की और एनलार्ज प्रोस्टेट को ठीक करने की homeopathy में बहुत अच्छी दवा स्टेफिसेग्रिया है। आप स्टेफिसेग्रिया 30 2-2 बूंद दिन में 3 बार ले लें, आप देखेंगे कि आपका एनलार्ज प्रोस्टेट भी सही हो गया और जो पासिंग ऑफ यूरिन का जो इंटरवल है उसके बीच में जो आपके पेन हो रहा है वह भी ठीक हो गया। तो स्टेफिसेग्रिया बहुत अच्छी दवा है, इसका इस्तेमाल आप करके अवश्य देखें एनलार्ज प्रोस्टेट के केस में जब आपके यूरिन पास के इंटरवल में काफ़ी पेन हो रहा हो। हम आपको बताते हैं दो दवाएं जो आज जब आपका प्रोस्टेट बढ़ने की शुरुआत हो, अब यानी आपको यूरिन भी थोड़ा सा लगता हो, 2 कतरा रह गया, रात में 1-2 बार उठना पड़ता हो और डायबिटीज़ ना हो तब भी उठना पड़ता हो और आपके शुरुआत हुई हो, तो शुरुआती इन्फ्लामेटरी कंडीशन में ही प्रोस्टेट को ठीक करने की दो बहुत कारगर दवाएं हैं और वह दवाएं हैं बेलेडोना और एकोनाइट। तो अगर आपको शुरुआत में ही एक शुरुआती स्टेज इन्फ्लामेशन की आप उस समय सजग हैं, आपको मालूम हो गई है और आप प्रोस्टेट ठीक करना चाहते हैं, तो आप बेलेडोना 200 पावर में और एकोनाइट नेप्लस 30 पावर में 2-2 बूंद दिन में 3 बार कुछ महीने यानी 1 महीने तक ले लें। आप देखेंगे कि वह सिम्टम आपका वहीं रुक गया और आप रिट्रैक्ट कर गए, आप वापस आराम की तरफ आ गए। दवा है। दूसरी कंडीशन जो इसमें आती है कि आपके यूरिन पास तो हो रहा है लेकिन उसमें स्ट्रेन बहुत हो रहा है, तो अगर आपको स्ट्रेनिंग के साथ यूरिन हो रहा है, जोर लगाना पड़ रहा है यूरिन में, तो इस कंडीशन में चीमाफिला बहुत अच्छा काम करेगी। चीमाफिला अम्लिकटा 30 पावर में 2-2 बूंद दिन में 3 बार आप ले सकते हैं। आप देखेंगे कि आपको जो स्ट्रेन लगाना पड़ रहा है, और कभी-कभी ये स्ट्रेन इतना ज़्यादा हो सकता है कि आपको पैर तक फैलाने पड़े यूरिन करने के लिए, तो यह जो जोर लगाना पड़ रहा है आपको यूरिन पास करने में, यह नहीं लगाना पड़ेगा और आपका प्रोस्टेट भी ठीक होने लगेगा और आपको यूरिन भी बिना स्ट्रेन के होने लगेगी। फिर साथियों एक कंडीशन आती है जिसमें कि लगता है कुछ चिपचिपा सा पानी आ रहा है, तो अगर यह प्रोस्टेटिक डिस्चार्ज आपके हो रहा है और उसके कारण आपका प्रोस्टेट बढ़ा है और प्रोस्टेटिक डिस्चार्ज हो रहा है, उस स्थिति को homeopathy में ठीक करने की बहुत कारगर दवा फास्फोरस है। आप फास्फोरस 1 EM की 3 खुराक 5-5 मिनट के फासले पर वीकली ले सकते हैं। जब आपके चिपचिपा ऐसा पानी महसूस हो रहा हो और आपके प्रोस्टेट बढ़ा हुआ हो और आपको शाम को आपकी तकलीफें ज़्यादा बढ़ती हो, आपको शरीर के अंदर जलन महसूस होती हो, या सिम्टम अगर आप में पाए जा रहे हो तो फास्फोरस आपकी ड्रग ऑफ the choice है। आप फास्फोरस 1 EM 3 खुराक 5-5 मिनट के फासले पर वीकली ले लें, आपको लाभ मिलेगा। फिर एक स्थिति आती है साथियों प्रोस्टेट एनलार्जमेंट में कि प्रोस्टेट में फ्रॉथी यूरिन, फेनेदार झागदार यूरिन आने लगी। तो अगर झागदार यूरिन आपके आ रही है और आपका प्रोस्टेट बढ़ा हुआ है तो उस सिम्टम को homeopathy में ठीक करने की बहुत कारगर दवा स्पॉन्जिया है। आप स्पॉन्जिया 30 2-2 बूंद दिन में 3 बार ले सकते हैं। आप देखेंगे कि आपका प्रोस्टेट भी ठीक हो गया, हाइपरट्रोफी ठीक हो गई और आपकी जो फ्रॉथी यूरिन है, झागदार यूरिन है, वह भी ख़त्म हो गई और आप अपना नॉर्मल जीवन व्यतीत करते दिखेंगे। तो स्पॉन्जिया 30 आपके इस केस में ड्रग ऑफ the choice होगी। फिर एक कंडीशन आती है जो हमारे बुजुर्ग साथियों को हो सकती है, वह है कि यूरिन ड्रिबल करके हो रही है, धीरे धीरे करके बूंद बूंद करके हो रही है। तो यदि आपके बूंद बूंद करके यूरिन हो रही हो तो इसको ठीक करने की homeopathy में दो बहुत कारगर दवाएं हैं। पहली दवा है इस स्थिति की आयोडम। आयोडम 1 EM power में 3 खुराक आप 5-5 मिनट के फासले पर वीकली उस कंडीशन में ले सकते हैं जब आपके यूरिन जो है बूंद बूंद करके पास हो रही हो और आपका जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो दुबला पतला हो और आपको गर्मी बहुत लगती हो। अगर यह चीज़ें आप अपने में सिम्टम्स देखते हैं तो निश्चित रूप से आपको प्रोस्टेट को एनलार्जमेंट को ठीक करने की दवा आयोडम है। और दूसरी दवा जो कि मैं कहूँगा कि प्रोस्टेट को ठीक करने की हेड रेमेडी भी है, बहुत इंपॉर्टेंट दवा है, हम अपना treatment क्लिनिक पे इसी दवा से शुरू करते हैं, वह है कोनियम। कोनियम 1 EM power में भी 3 खुराक आप 5-5 मिनट के फासले पर वीकली ले सकते हैं। जब आपके यूरिन जलन दर्द के साथ बूंदों में धीरे धीरे होती हो प्रोस्टेट एनलार्जमेंट के केस में, उस केस में कोनियम आपके लिए बहुत मुफीद दवा है। कोनियम 1 EM power की 3 खुराक लेकर आप अपने प्रोस्टेट के एनलार्जमेंट का treatment शुरू कर सकते हैं। फिर एक कंडीशन आती कि बहुत पतली धार में यूरिन हो रही है, तो अगर बहुत पतली धार में यूरिन हो रही, बहुत थिन फ्लो में यूरिन हो रही है, तो उसकी homeopathy में बहुत कारगर दवा है और दवा का नाम है क्लिमेटिस इरेक्टा और आर्जेंटम नाइट्रिकम। यह दोनों दवा बहुत कारगर हैं आपके बहुत पतली धार में यूरिन होने की स्थिति में आर्जेंटम नाइट्रिकम का मरीज बड़ा इंटेलेक्चुअल होता है, जीवन में जैसे पढ़ाई लिखाई और इन सब पे बहुत ध्यान देता है और उसमें एक नर्वसनेस होती है, जैसे वो कहीं बाहर जाता है तो उससे पहले उसे 2-3 बार यूरिन जाना पड़ता है। तो अगर यह नर्वसनेस आपको हो तो उस स्थिति में आपका यूरिन का धार बहुत पतली धार में हो रहा हो और आपका प्रोस्टेट बढ़ा हो, उन सिम्टम अगर आपको मैच कर रहे हैं तो आपकी दवा आर्जेंटम नाइट्रिकम है। निश्चित रूप से आर्जेंटम नाइट्रिकम आपके प्रोस्टेट को ठीक कर देगी अगर यह सिम्टम आप में है। और इसी श्रृंखला की दूसरी दवा हमने बताई क्लेमेटिस। क्लेमेटिस इरेक्टा 30 पावर में 2-2 बूंद उस स्थिति में बहुत कारगर दवा है जब आपके यूरिन करते टाइम कटिंग टाइप पेन हो रहा है, आपको तकलीफ हो रही है, उस स्थिति में आप यूरिन का पतली धार होने पर क्लेमेटिस ले सकते हैं। यह दवा आपको बहुत फ़ायदा करेगी और आपके प्रोस्टेट को ठीक करेगी, ऐसा देखा गया है। फिर साथियों एक स्थिति आती है प्रोस्टेट एनलार्जमेंट के केस में कि जब आपका प्रोस्टेट बहुत बढ़ गया है और आपके यूरिन बहुत कम हो रहा है, तो यदि यह सिम्टम आप में है तो इसको ठीक करने की homeopathy में बहुत कारगर दवा है। पहली दवा है मर्कसॉल और दूसरी दवा है लाइकोपोडियम। मर्कसॉल 30 2-2 बूंद दिन में 3 बार आप उस कंडीशन में ले सकते हैं जब आपका प्रोस्टेट बढ़ा हो, आप यूरिन के लिए जाते हो और यूरिन बहुत कम होती हो या ना होती हो। यूरिन तो आपको बार बार लगती हो, आप जाते भी हो लेकिन यूरिन बहुत कम होती हो। यह कंडीशन अगर आपके है स्कैंटी यूरिन की, कम यूरिन की, तो उसकी दवा मर्कसॉल है। मर्कसॉल 30 2-2 बूंद दिन में 3 बार ले लें, आपको आराम मिल जाएगा, आपको लाभ मिल जाएगा। मर्कसॉल के मरीज़ के मुंह में छाले भी अक्सर पड़े होते हैं और खाने के बाद उनको पॉटी या मोशन करने जाना पड़ता है, स्टूल पास करने जाना पड़ता है, स्टूल होने का अर्जिंग महसूस होने लगती है। यह भी एक सिम्टम होता है जो इस दवा के साथ जुड़ा होता है। दूसरी दवा साथियों इसी कंडीशन की हमने बताई लाइकोपोडियम। लाइकोपोडियम क्लेवेटम 30 2-2 बूंद दिन में 3 बार आप उस कंडीशन में ले सकते हैं कि जब आपके प्रोस्टेट बढ़ा हो और आपको रात में बार बार पेशाब लगती हो और बार बार पेशाब जाना पड़ता हो, लेकिन पेशाब ज़्यादा ना होती हो, स्कैंटी होती हो। उस कंडीशन में जो रात में आपको पेशाब ज़्यादा जाना पड़ता हो उसकी दवा लाइकोपोडियम है। लाइकोपोडियम के मरीज के पेट के लोअर एब्डोमेन में गैस बनती है, गुड़गुड़ाहट होती है गैस की, और उसको इरेक्टाइल डिसफंक्शन भी होता है, हो सकता है। यह सिम्टम्स अगर आप में है तो दवा लाइकोपोडियम है। आप लाइकोपोडियम 30 कुछ दिन इस्तेमाल कर लें, बहुत दिन ना करिएगा लाइकोपोडियम इस्तेमाल, डॉक्टर से पूछ के ही करिएगा, लेकिन यह दवा आपको फ़ायदा देगी। फिर एक कंडीशन आती है प्रोस्टेट के केस में, लार्ज प्रोस्टेट के केस में, कि पेशाब हो ही नहीं रही है। अगर यह कंडीशन हो तो इसको भी homeopathy में ठीक करने की बहुत कारगर दवाएं हैं और दवा का नाम है डिजिटेलिस।
आप डिजिटेलिस 30 पावर में 2-2 बूंद दिन में 3 बार ले लें कि यदि आपके यूरिन ही नहीं हो पा रही है और आपको बहुत तकलीफ हो रही है, यूरिन आपके स्टॉप हो गई है, उस कंडीशन में डिजिटेलिस लेकर आप एक बार देख सकते हैं, शायद ये दवा आपको फ़ायदा कर जाए। और दूसरी दवा इसी कंडीशन की है परेरा ब्रावा। परेरा ब्रावा का मदर टिंचर आप 10-10 बूंद दिन में 4 बार उस कंडीशन में ले सकते हैं जब आपकी यूरिन भी बिल्कुल रुक गई हो और आपको बिल्कुल नी पोजीशन में, नी हैंड पोजीशन में बैठना पड़ रहा हो यूरिन को पास करने के लिए। अगर यह आपके मैनिफेस्टेशन प्रोस्टेट बढ़ने पे हो रहा है तो आप इसके लिए परेरा ब्रावा का मदर टिंचर 10 बूंद 4 बार लेकर देख लें। बहुत उम्मीद है कि इससे आपको फ़ायदा मिल जाएगा और आप ठीक हो जाएंगे। फिर एक कंडीशन आती है कि यूरिन को रोक ही नहीं पा रहे, इतनी ज़्यादा अर्जेंसी आ रही है प्रोस्टेट बढ़ने पर कि यूरिन रुक नहीं रही। अगर यह कंडीशन आप अपने में देखें तो इसको भी दूर करने की homeopathy में बहुत कारगर दवा है और दवा का नाम है सल्फर। आप सल्फर 1 mg की 3 खुराक 5-5 मिनट के फासले पर वीकली ले लें। आप देखेंगे कि आपका जो बढ़े हुए प्रोस्टेट है उसके कारण आपको यूरिन का अर्जेंसी हो रहा है वो ख़त्म हो गया और आपका प्रोस्टेट भी ठीक हो गया। फिर एक कंडीशन आती है साथियों, जो मैं अपने क्लिनिक पर देखता हूँ कि प्रोस्टेट जिसका बढ़ा हुआ है उसको यूटीआई बार बार हो जाता है। तो अगर आपके प्रोस्टेट बढ़ने की शिकायत है और साथ में आपको यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन यानी पेशाब में जलन चिलकन यूटीआई भी हो रहा है तो उसको ठीक करने की homeopathy में दो बहुत कारगर दवाएं हैं। पहली दवा है एपिस और दूसरी दवा है कैंथेरिस। एपिस मेलिफिसिया 30 पावर में 2-2 बूंद दिन में 3 बार आप उस कंडीशन में ले सकते हैं जब आपका प्रोस्टेट बढ़ा हो, आपको प्यास न लगती हो, पानी पीने का मन ना करता हो। अगर यह सिम्टम आप में है और आपका प्रोस्टेट बढ़ा है और पेशाब में जलन यूटीआई बार बार हो रहा है तो एपिस के लेने से आपको आराम मिल जाएगा, ना आपको यूटीआई होगा और प्रोस्टेट तो आपका ठीक होने ही लगेगा। और दूसरी दवा इसी श्रृंखला की है कैंथेरिस। कैंथेरिस 30 भी आप 2-2 बूंद दिन में 3 बार ले लें। यह यूटीआई की सबसे अच्छी दवाओं में से एक है और आपके यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन यानी पेशाब में जलन चिलकन को ख़त्म करके आपको निश्चित रूप से आराम दे देगी। फिर साथियों एक कंडीशन देखी गई है कि जिनके प्रोस्टेट होता है उनका यूरिन में बहुत बदबू आती है। अगर आपका एनलार्ज प्रोस्टेट है और आपकी यूरिन बहुत ऑफेंसिव ऑर्डर की यानी उसमें बड़ी बदबू है तो उस सिम्टम पे प्रोस्टेट को ठीक करने की बहुत कारगर दवा है एसिडम नाइट्रिकम। आप एसिडिकम नाइट्रम 200 पावर की 3 खुराक 5-5 मिनट के फासले पर वीकली ले लें। आप देखेंगे कि आपका प्रोस्टेट भी सही हो गया और आपके जो ऑफेंसिव ऑर्डर की यूरिन थी, बदबूदार यूरिन थी, अनबियरेबल बदबूदार यूरिन थी, वह भी ठीक हो गई और आपको राहत मिल गई। फिर एक स्थिति जो प्रोस्टेट के पेशेंट्स में अपने क्लिनिक पर देखते हैं वह है कि आपके यूरिन की अर्जिंग बहुत तेज हुई और अगर आपको यूरिन करने के लिए कोई जगह नहीं मिली तो यूरिन इनवॉलेंट्री पास हो गई। तो अगर यह कंडीशन आप में हो कि प्रोस्टेट एनलार्जमेंट हो रहा है और आपके इनवॉलेंट्री ड्रिबलिंग ऑफ यूरिन हो गई है, तो उस कंडीशन की homeopathy में बहुत कारगर दवा है थूजा। आप थूजा 200 पावर में 2-2 बूंद दिन में 3 बार ले लें, या थूजा 200 आपको निश्चित रूप से प्रोस्टेट को ठीक कर देगी अगर आप में यह involuntary passing of urine due to urgency of urine, urgency of urination पाया जा रहा है, तो आपको थूजा आपकी ड्रग ऑफ चॉइस है। आप थूजा 200 ले लें, यह आपको करिश्माई रिजल्ट देगी, आपके ऑपरेशन को बचाएगी और आपको ठीक करेगी। फिर एक कंडीशन प्रोस्टेट में आती है कभी कभी साथियों कि जो आपकी पेशाब की नली है उसमें आपको प्रोस्टेट के बढ़ने के कारण कटिंग टाइप पेन, रेतने काटने वाला दर्द महसूस होने लगा यूरिन पास करने के दौरान। तो अगर प्रोस्टेट एनलार्जमेंट में यह सिम्टम आप में पाया जाए कि रेतने काटने वाला दर्द आपको महसूस हो रहा है, तो इसको ठीक करने की homeopathy में बहुत कारगर दवा फेरम पिक्रेटम है। फेरम पिक 30 2-2 बूंद दिन में 3 बार आप ले लें, आप देखेंगे कि आपका यूरिन पास करते वक्त रेतने काटने वाला दर्द भी खत्म हो गया और आप पूरी तरह ठीक भी हो गए, आपका प्रोस्टेट भी ठीक होने लगा। फिर साथियों हम आपको एक बताएंगे बहुत कारगर दवा homeopathy में जो आपके इनकम्प्लीट यूरेशन की वो स्थिति तक ला देता है जब आपके कैथेटर तक लगाना पड़े। homeopathy में इसकी बहुत कारगर दवा सॉलिडेगो है। सॉलिडेगो का मदर टिंचर 10 बूंद दिन में 4 बार लेने से कैथेटर तक का, मरीजों के जो कैथेटर तक लगा हुआ है प्रोस्टेट और यूटीआई के कारण, वहां तक निकल जाता है और मरीज ठीक हो जाता है, प्रोस्टेट भी ठीक हो जाता है या BPH prostate enlargement भी ठीक हो जाता है। तो Solidago mother tincture drug of choice है जब आपको कैथेटर तक लगाने वाली स्थिति आ गई है और आप बहुत परेशान हैं, यह दवा आपको निश्चित रूप से आराम देगी। फिर एक कंडीशन आती है जो थोड़ी वर्स कंडीशन है कि आपके प्रोस्टेट में सूजन आ गई, सूजन के बाद उसमें इन्फेक्शन भी हो गया। अगर इस तरह की वर्स कंडीशन आप में आ रही है तो उसको भी ठीक करने की homeopathy में बहुत कारगर दवा है। पहले तो हम दुआ करते हैं, हम प्रे करते हैं गॉड से कि ऐसी कंडीशन आप लोगों के सामने ना आए, लेकिन अगर यह कंडीशन आ रही है तो इसको ठीक करने की homeopathy में बहुत कारगर दवा मर्क्यूरस आयोडेटम है। मर्क आयोड 30 पावर में 2-2 बूंद दिन में 3 बार आप ले सकते हैं। उस कंडीशन में जब आपके प्रोस्टेट पकने लगा, उसमें इन्फेक्शन आ गया हो, उसमें सप्यूरेशन शुरू हो गया हो, उस स्थिति में आप मर्क आयोड 30 ले सकते हैं। यह कुछ दवाएं थीं आपके लिए।
BENIGN PROSTATE HYPERTROPHY यानी प्रोस्टेट एनलार्जमेंट यानी गदूद के बढ़ने के विषय में, उसको ठीक करने के विषय में। हम फिर बता दें, कोई भी दवा बिना कुशल चिकित्सक से पूछे ना लें, क्योंकि दवा और सिम्टम प्रति व्यक्ति के हिसाब से homeopathy में भिन्न हो सकते हैं और दवाएं नुकसान भी कर सकती हैं। और अपनी PSA की जांच जरूर कराएं, क्योंकि प्रोस्टेटिक कैंसर मेल्स में सबसे ज़्यादा फैलने वाला कैंसर है। मेरा ये प्रयास था अपने बुजुर्ग लोगों के लिए, जो कि मेरे लिए पूज्य हैं, उन लोगों के लिए कि आप लोगों की भी कोई समस्या हम लोग कम कर पाएँ। मैं अपने छोटे मोटे तजुर्बे से, शायद मेरी उम्र उतनी ना हो, मैं 40 साल का हूँ अभी, 40-41 साल का, लेकिन अपने तजुर्बे से मैं जो आपकी मदद कर सकता हूँ वो मैंने इस वीडियो में आपकी मदद करने का प्रयास किया है। अगर आपके मन में भी कोई भी क्वेरी हो तो आप हमारे व्हाट्सएप नंबर 9415786380 9415786380 पर आप अपनी क्वेरी व्हाट्सएप कर सकते हैं या नोटिफिकेशन पैनल में लिखकर हमें भेज सकते हैं। हम आपको आपके सवालों का संतोषजनक जवाब देने का प्रयास करेंगे। आप हमारे बुजुर्ग हैं, बड़े हैं, पूज्य हैं, आपसे मैं रिक्वेस्ट कर सकता हूँ, कह सकता हूँ कि अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक ज़रूर करिएगा। अगर आपको हमारा यह प्रयास पसंद आया हो तो इस वीडियो को SHARE ज़रूर करिएगा। ये आपका चैनल है, इसको सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल नोटिफिकेशन बटन को क्लिक करके हमारा नया वीडियो सबसे पहले पाते रहिएगा और हमें हमेशा अपने साथ पाते रहिएगा। आपका इतने वक्त हमारी बातें पेशेंटली सुनने के लिए, हमारा साथ देने के लिए, हमारे साथ रहने के लिए बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत साधुवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।